डियर स्टूडेंट, मैं Pradeep Mishra. मैंने अपने वीडियो के लिए बताया था आपको कि मैं गणित की पूरी श्रृंखला ला रहा हूं और एक एक करके तमाम सारे चैप्टर्स जितने भी गणित में हैं और जितने आपकी आवश्यकता के लिए हैं उन सब पर हम लोग एक एक वीडियो लाते चले जाएंगे और एक एक बात बताते चले जाएंगे। आपको करना ये होगा कि उनके थ्योरम्स को देखना होगा, कॉन्सेप्ट कैसा चल रहा है उसको देखना होगा और फिर उस पर एक तरह से हम सवाल करवाते चले जाएंगे। इसी क्रम में आज एक नए टॉपिक की हम चर्चा करते हैं, ब्याज। ब्याज की चर्चा करते हैं। देखिए ब्याज क्या होता है। ब्याज, इसे इंटरेस्ट कहते हैं। इंटरेस्ट, ब्याज क्या है? मेरी नज़र में ब्याज एक किराया है। अब किराया क्या है? जब किसी दूसरे की वस्तु को हम अपने हित में इस्तेमाल करते हैं तो उसके बदले एक निश्चित समय अंतराल पर हमें उसका किराया देना होता है। तो ये जो लिक्विड मनी है, तरल मुद्रा, जिसको हम किसी से उधार लेते हैं या देते हैं, तो आखिर वह भी तो एक असेट है। और अगर हम उसको किसी से उधार लेते हैं तो उसके बदले एक निश्चित समय अंतराल, वो एक महीना हो सकता है, एक साल हो सकता है, उसके बदले हम जो अतिरिक्त धन देते हैं तो इस प्रकार से हम मान सकते हैं कि उस धन का हम किराया दे रहे हैं। तो यह ब्याज एक प्रकार का किराया है। अब अगर किराया है तो किराया दो प्रकार का क्यों है? आप जानते होंगे कि ब्याज दो प्रकार का होता है। एक का नाम होता है साधारण ब्याज, एक का नाम है चक्रवृद्धि ब्याज। तो दो प्रकार के ब्याज कैसे पैदा हो गए, हम चर्चा करते हैं। देखिए जो मौलिक ब्याज है वो साधारण ब्याज है। साधारण ब्याज ही मौलिक ब्याज है और बड़ा पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। जरा सोचिए, एक आदमी के पास अतिरिक्त धन रखा है, जबकि धन के पास धन कमाने की अपार संभावनाएं होती हैं, और एक आदमी के पास फालतू में धन पड़ा हुआ है, तो जो ज़रूरतमंद है, जो उस पर मेहनत कर सकते हैं, तो वो क्यों नहीं उसको इस्तेमाल कर लें और उससे हम व्यापार में लगा दें। व्यापार में लगा देंगे तो उससे और ज़्यादा लाभ प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार उसे ब्याज भी मिल जाएगा, इनका भी भला हो जाएगा, उनका भी भला हो जाएगा। तो इसलिए ब्याज एक पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। अब देखिए साधारण ब्याज क्या होता है और चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है। साधारण ब्याज होता है मौलिक ब्याज है, तो उसमें जितना रुपए आपने मूलधन रखा हुआ है तो वह मूलधन हमेशा कांस्टेंट रहता है। यानी अगर मान लीजिए आपने 100 रुपया मूलधन लगा दिया और उस पर 10% का ब्याज चल रहा है, तो हर साल 10 रुपये, हर साल 10 रुपये, हर साल 10 रुपये पूरे जीवन काल तक हरदम चलता रहेगा, कोई बदलाव नहीं आने वाला। इसे हम साधारण ब्याज कहते हैं। और जब एक साल का मूलधन जो गया और इसने एक साल में जितना ब्याज कमाया, अगर वह ब्याज हम मूलधन में जोड़ दें और अगले साल के लिए एक नए मूलधन की रचना कर दें, तो हम कहेंगे ये चक्रवृद्धि ब्याज हो गया। यानी कि आप ऐसे सोच सकते हैं कि पहले साल का मिश्रधन पहले साल मिश्रधन क्या होता है? मूलधन प्लस ब्याज। पहले साल का मिश्रधन जब दूसरे वर्ष के लिए मूलधन का काम करने लगे तब आप कह सकते हैं ये चक्रवृद्धि ब्याज है। तो आइए हम पहले एक एक करके ब्याज करते हैं। हम साधारण ब्याज की चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम साधारण ब्याज की चर्चा कर रहे हैं, इसको आप SI कह सकते हैं, simple interest. तो 5 शब्दों के बारे में आपको जानकारी चाहिए। केवल 5 शब्द अगर आपको पता चल जाए तो साधारण ब्याज के सारे सवाल आपसे हो जाएंगे। उन शब्दों का हम नाम ले रहे हैं: मूलधन, मिश्रधन, ब्याज दर, समय। ये 5 शब्द ध्यान से देखिए। इन्हीं 5 शब्दों पर पूरा का पूरा ब्याज का कॉन्सेप्ट टिका हुआ। अब इनके नाम ले लो, क्या है भैया? मूलधन क्या होता है? प्रिंसिपल, इंग्लिश में प्रिंसिपल होता है, इसका पहला अक्षर P होगा। मिश्रधन, इसे अमाउंट कहते हैं, पहला अक्षर A होगा। ये ब्याज है, इंटरेस्ट, पहला अक्षर I होगा। ये दर है, रेट, प्रथम अक्षर R होगा। और समय है T, time. यानी इस तरह से इन 5 अक्षरों ने मिल करके इस पूरे ब्याज का कॉन्सेप्ट तैयार कर लिया। अगर आपको साधारण ब्याज का कॉन्सेप्ट देखना है तो SI बराबर आप समझ सकते हैं P into R into T upon 100। मतलब इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा 100। अगर इसे काट दिया जाए तो आपका साधारण ब्याज निकल के आ जाएगा। अब अगर आपको साधारण ब्याज पता चल चुका है तो इन 4 पदों में से 1 2 3 4 कोई भी 3 वैल्यू देकर चौथी वैल्यू पूछी जा सकती है। तो आप पक्षांतर करके दूसरा फार्मूला बना सकते हैं। देखिए जैसे कि अगर मान लो P पूछ लिया जाए तो आप लिख सकते हो SI गुणा 100 अपान R into T। अगर आपसे R पूछ लिया जाए तो आप कह सकते हो SI into 100 upon P into T। और अगर आपसे T पूछ लिया जाए तो आप कह सकते हो SI गुणा 100 अपान P into R। यानी यही 5 शब्द घूम फिर के आ रहे हैं और बेसिक तमाम प्रश्नों की बात ये लोग कर ले जाएंगे। तो इतनी बातें आप पहले से जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो इसको नोट कर लीजिए। बेसिक बातें हम अभी कर रहे हैं। अब देखेंगे कुछ खास बातें इसमें बारे में। मैं मिटा रहा हूँ इतना दूर। आपको साधारण ब्याज पढ़ते समय एक छोटा सा पहाड़ा याद करना चाहिए, 73 का, 73 का पहाड़ा आप याद कर रहे हैं। 73, क्या ज़रूरत पड़ गई इसकी, कभी शायद देखा नहीं होगा ये 73 का पहाड़ा, इस साधारण ब्याज के पहाड़े में क्या ज़रूरत पड़ गई। दरअसल होता क्या है कि कभी कभी दिया रहता है कि 5000 रुपये है, 10% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से 219 दिन का साधारण ब्याज बताइए। अब अगर 219 दिन का साधारण ब्याज बताना होगा आपको तो 219 दिन को आपको वर्ष बनाना होगा, और 219 दिन को जब आप वर्ष बनाओगे तो 365 से भाग दोगे, और ये किसी और संख्या से कटने वाला नहीं है, केवल और केवल 73 से कटेगा। तो आप बहुत आराम से 3/5 इसको कह सकते हो, तो इसलिए आपके लिए ये आवश्यक हो जाएगा। अगली एक नई बात इसमें क्या है, साधारण ब्याज में आप चाहें तो एक फार्मूला क्रिएट कर सकते हैं, हालांकि फार्मूले की ज़रूरत हमको पड़ती नहीं है, लेकिन आप चाहें तो कर सकते हैं। देखिए कैसे, मान लीजिए P आपको मालूम है मूलधन है, और अगर इस मूलधन पर R% दर से T वर्ष का ब्याज निकाल करके इस मूलधन में जोड़ दिया जाए तो आप बताइए क्या ये अमाउंट बन गया? भाई मूलधन में अगर आप ब्याज जोड़ देंगे, देखिए ये ब्याज है, मूलधन में ब्याज जोड़ देंगे तो अमाउंट मिल जाएगा। अगर मिल जाएगा तो आप देखिए, अगर इसको हम 100 से गुणा कर दें सबको 100 से, तो ये होगा 100P plus PRT बराबर, ये 100 कहाँ पहुँच जाएगा, वहाँ 100A। अब बताइए इन दोनों में P common लिया जा सकता है, 100 प्लस क्या बचेगा RT, वहाँ क्या होगा 100A, तो P बराबर क्या हो जाएगा 100A अपान 100 प्लस RT। ये वहाँ आवश्यकता पड़ेगी जहाँ पर आपको मूलधन दिया जाएगा, मूलधन दिया जाएगा, दर दिया जाएगा <clears throat> और आपको समय दिया जाएगा, सॉरी मिश्रधन दिया जाएगा, दर दिया जाएगा, समय दिया जाएगा, आपको मूलधन ज्ञात करना पड़ेगा। तो अगर ऐसा ज़रूरत पड़ी तो इस फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको याद रहे यह फार्मूला तो अच्छी बात है, नहीं याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, कोई टेंशन नहीं है, हम लोग बहुत आराम से इस सवाल को कर ले जाएंगे। अब एक और नई बात बताते हैं, किस्तों में भुगतान होता है पैसे को। कभी कभी कुछ बड़ी चीज़ें जब हम खरीदते हैं, जैसे मान लीजिए कोई घर खरीदते हैं या गाड़ी खरीदते हैं, तो उसे हम लोन ले लेते हैं बैंक से, तो उसे हम जो किस्तों में भुगतान करते हैं तो साधारण ब्याज की दर से भी होता है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से भी होता है। तो किस्तों का भुगतान कैसे करते हैं, एक स्टेटमेंट के तहत हम लोग इसको देखेंगे। ए रुपए के कर्ज को R% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से, साधारण ब्याज की से, साधारण ब्याज की दर से n वार्षिक किस्तों में चुकाना है, किस्तों में चुकाना है। यदि प्रत्येक किस्त का मान, प्रत्येक किस्त का मान x रुपए हो तो एक इक्वेशन बनाया जा सकता है। एक बड़ा सा इक्वेशन मैं लिख रहा हूँ, घबराने की बात नहीं है, मैं क्वेश्चन करूँगा तो आसानी से करूँगा, उसको आप नोट कर लें। X plus x plus x into r गुणा 1/100 प्लस x plus x गुणा आर गुणा 2/100, x plus x गुणा आर गुणा 3/100 plus dot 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 plus x plus x गुणा आर गुणा n minus 1/200 और बराबर ए। आप देख रहे होंगे इतना बड़ा फार्मूला बना दिया गया। अगर इतना बड़ा देखने में आपको बड़ा लग रहा है, लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे बहुत आराम से सॉल्व किया जा सकता है। ये क्या है पहले समझ लीजिए। देखिए, अगर हमने कहा कि यह एक ब्याज है, अगर हमने कहा कि अगर ये साधारण ब्याज है ऐसो समय से चुकाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा। <clears throat> देखिए, कल्पना कीजिए कि हमने 4x रुपया कर्जा ले लिया। सपोज करो 4x आपने कर्जा ले लिया, पहला x कर्जा आपको आज ही चुकाना है। हाँ, एक बात मैं बताना भूल गया आपको, मैंने कहा था कि ब्याज एक किराया है, तो अगर किराया है तो किराया दो प्रकार से लिया जाता है। एक किराया होता है कि जो तुरंत होता है, जैसे आप कमरे में रहने आ गए तो इसे तुरंत किराया ले लिया। अगर मैं उदाहरण देना चाहूँ तो टेम्पो का किराया और रेलवे का किराया आप देख सकते हो। टेम्पो का किराया यात्रा करने के बाद देना है और रेलवे का किराया यात्रा करने से पहले देना है। तो जो साधारण ब्याज होता है, एक तरह से मान लो कि एडवांस किराया इसका चलता है, यानी पहली किस्त उसी दिन देना होता है जिस दिन आप कर्जा लेते हैं। तो मान लीजिए पहली किस्त अगर आपको आज ही देनी है तो उस पर क्यों ब्याज देना पड़ेगा, नहीं देना पड़ेगा, इसलिए केवल पहली किस्त केवल एक्स की बन गई। अब बताइए एक साल बाद ये पैसे यहाँ पहुँच जाएंगे, तो अब की बार इस पैसे को देना है, इस पर आपको एक साल का ब्याज भी देना पड़ेगा। देखिए एक्स रुपया है और एक्स रुपये पर 8% दर से एक साल का ब्याज भी देना होगा, तो ये पहला दूसरा किस्त हो गया। देखिए पहला किस्त है, ये दूसरा किस्त है। तीसरे किस्त पर क्या हो रहा है, तीसरा किस्त अगर पहुंचेंगे तो अब की बार मुझे इस एक्स को पेमेंट करना है तीसरे किस्त में, तो तीसरे किस्त में आप देख रहे होंगे 2 साल का ब्याज देना पड़ रहा है। <clears throat> तो देखिए एक्स रुपया तो देना ही पड़ेगा, प्लस <clears throat> x रुपये पर 8% दर से 2 साल का ब्याज भी देना पड़ेगा।
अब बताइए चौथे किस्त में क्या होगा, इस ब्याज को देना, इस किस्त को देना होगा। तो इसमें आप देख रहे हैं 3 साल का ब्याज भी देना पड़ रहा। आप ध्यान से देखिए तो पहले साल अगर आपको ब्याज नहीं देना पड़ा तो दूसरे साल में 1 साल का ब्याज देना पड़ा, तीसरे साल में 2 साल का ब्याज देना पड़ा, चौथे साल में 3 साल का ब्याज देना पड़ा। ऐसे अगर होता रहे तो बताइए nवें वर्ष में क्या होगा, nवीं बार में तो n-1 साल का किस्त देना पड़ेगा ब्याज। और इस प्रकार से एक बड़ा सा फार्मूला आपके सामने है और घबराने की कोई बात नहीं। हम एक एक करके छोटे छोटे सवाल आपसे लेते जाएंगे, आप कुछ आसान प्रश्नों पर चर्चा करेंगे और आप उसके तहत लेवल 1 टाइप के, लेवल 2 टाइप के सवाल आप लगाते चले जाएंगे। चलिए हम एक एक करके सवाल लेते हैं। पहले प्रकार का सामान्य प्रश्न लेता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपको मूलधन दिया है 5000, दर दिया है 10% और समय दे दिया गया 3 वर्ष। अब पूछा गया साधारण ब्याज बताइए। भाई मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा 100 आप करेंगे, करिए। हम SI निकाल रहे हैं, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा 100, केवल काट दीजिए, कितना आ गया भैया 1500, 5 या 15 तो जीरो लग गया। यानी आप कह सकते हैं कि 3 साल बाद कुल 1500 रुपया ब्याज हुआ। अगर मान लो मिश्रधन पूछा जाता तो इस 1500 को हम इस मूलधन में जोड़ देते, निकाल दे रहा हूँ। मिश्रधन जो होगा कितना हो जाएगा, 5000 प्लस 1500 बराबर 6500 रुपया हो जाएगा। ये आपका पहला प्रकार का सवाल होगा। अब इसी तरह के सवालों में कभी कभी आपको समय ज्ञात करना होगा, कभी आपको दर ज्ञात करना होगा, कभी ऐसे ऐसे करके एक एक करके बस सेम फार्मूले खाली रखते चले जाइए, आपका उत्तर होता चला जाएगा। एक दूसरा सवाल लेता हूँ। मान लीजिए हमने लिया मूलधन 6000, दर हमको नहीं पता, दर नहीं पता, समय पता है 5 वर्ष और ब्याज भी पता है 300। हमसे पूछा गया है दर बताओ। अब जरा बताओ दर आप कैसे निकाल सकते हो। तो दर निकालने के लिए हमने फार्मूला लिखा पहले में, दर बराबर होता है ब्याज गुणा 100 यानी 300 गुणा 100 बटा मूलधन गुणा समय। मूलधन है 6000 और समय कितना है 5। काट लेते हैं, 2 जीरो यहाँ से, 1 जीरो यहाँ से, 6 25 30 और 30 कट गया। वाह, आपका उत्तर आ गया 1% दर आया।
बहुत सही, कोई बात नहीं, डिजिट ऐसी लिया मैंने कि आराम से कट गया। तो आप देखिए 1% दर है, <clears throat> 6000 रुपया का 5%, 5 वर्ष में अगर 1% दर लगाया जाए तो 300 रुपया ब्याज इकट्ठा हो जाएगा। इसी प्रकार किसी सवाल में समय पूछ लिया जाएगा। देखिए मान लीजिए मूलधन दिया गया 8000, दर दिया गया 10%, समय हमको बताना है, ब्याज दे दिया गया हमको कितना दे दे 1200 रुपया। हमसे समय पूछा गया, समय बताइए। कैसे समय बताएंगे? समय बराबर होता है ब्याज गुणा 100, ब्याज गुणा 100 अपान मूलधन गुणा समय। मूलधन है 8000 और दर कितना है 10, काट दीजिए 2 जीरो यहाँ से और फिर ये 2 जीरो यहाँ से, 12 में 8 से भाग देंगे, 8 डेढ़े 12 यानी 1 सही 1/2 वर्ष। तो आपने देखा कि आपको ब्याज ज्ञात करना पड़ सकता है, दर ज्ञात करना पड़ सकता है, समय ज्ञात करना पड़ सकता है। अब एक सवाल लेते हैं जिसमें आपको समय फ्रैक्शन में दिया होगा। देखिए मान लीजिए मूलधन दिया जाए 5000 रुपये, दर दिया गया 5% और समय दे दिया गया 146 दिन, और कहा गया ब्याज ज्ञात कीजिए। क्या करेंगे? ब्याज ज्ञात करने के लिए आपको एक ही तरीका है, मूलधन गुणे दर गुणा समय बटा 100। मूलधन कितना है 5000, दर कितना है 5 और समय कितना है 146/365 और अपान 100 तो रहेगा ही रहेगा। अब बताइए ये दोनों जीरो तो यहाँ से कट गया, 73 से कटना है और किसी से कटेगा नहीं, 73 दूना में और 73 पचे में, और ये 5 ये 5 कट गया, 50 का 2 से गुणा करेंगे आप, कितना आ गया 100 रुपया। इस तरह से देख लीजिए, अगर आपको 73 का पारा नहीं आता तो इसको काटना कितना मुश्किल होता। हम एक एक करके ऐसे सवाल करते जा रहे हैं और हम चर्चा करते रहेंगे। आपको चाहिए इन सभी टाइप आप क्वेश्चंस पर आप एक एक सवाल ज़रूर लगा लीजिएगा घर में जा कर के। एक सवाल लेते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई धन ऐसा है कि साधारण ब्याज की दर से 5 वर्ष में 2 गुना हो जाता है, तो कितने वर्ष में यह 5 गुना हो जाएगा, 8 गुना हो जाएगा, इस प्रकार सवाल बनता है। देखिए कोई धन साधारण ब्याज की दर से, साधारण ब्याज की दर से 5 वर्ष में 2 गुना हो जाता है, 2 गुना हो जाता है, है तो कितने वर्षों में वह 6 गुना हो जाएगा? ये सवाल पूछा है, हो जाएगा। आप इसको ऐसे सोचिए, मान लो मैंने यहाँ लिख दिया मूलधन, यहाँ लिख दिया मिश्रधन, यहाँ लिख दिया ब्याज। सोचिएगा, एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट है। इस पर एक फार्मूला भी बना होगा, n t -1 t2 -2, बेकार सा फार्मूला है कोई। देखिए <clears throat> मान लो 1 रुपया आपने जमा किया तो वह 2 रुपया बन गया, मिश्रधन दुगना हुआ हमारा, तो ब्याज कितना मिला? 1 रुपया। मैंने 1 रुपया जमा किया था, हमारा धन दोगुना होता है तो हमें ब्याज कितना मिलेगा? 1 रुपया। अब जब हमारा धन 6 गुना होगा तब हम जब 1 रुपया जमा करेंगे तो हमारा धन 6 रुपया हो जाएगा, तो ब्याज कितना मिलेगा? 5 रुपया। अब जरा बताइए, पहली स्थिति में 1 रुपया ब्याज कमाने के लिए 5 वर्ष का टाइम लगा। 1 रुपया ब्याज कमाने में अगर 5 वर्ष का टाइम लगा तो 5 रुपया ब्याज कमाने में कितना समय लगेगा? तो आप बहुत आसानी से कह सकते हो 5 गुणा 5 बराबर 25 वर्ष। कितना नॉर्मल क्वेश्चन है, आप इसको फिर से देख लीजिएगा। मैंने 1 रुपया जमा किया और 2 रुपया बन गया, यानी 1 रुपया हमारा 2 रुपया बन जाता तो ब्याज हमारा 1 रुपया आया। और अगर 1 रुपया पहली स्थिति में, और दूसरी स्थिति में क्या है, हमारा धन 6 गुना हो रहा है तो मैं 1 रुपया जमा कर रहा हूँ, वो 6 रुपया हो जाएगा तो हमारा ब्याज बनेगा 5 रुपया। पहली कंडीशन में हमें 5 वर्ष लगे थे, 1 रुपया ब्याज कमाने में 5 साल लगे थे, तो 5 रुपया ब्याज कमाने में क्या लगेगा। इसी तरह का एक और प्रश्न कर लेते हैं कि मान लीजिए साधारण ब्याज की दर से कोई धन, मिटा देते हैं, साधारण ब्याज की दर से कोई धन 12 वर्ष में 3 गुना हो जाता है, तो कितने वर्ष में 11 गुना हो जाएगा? सवाल पूछा गया। अगर 12 वर्ष में 3 गुना हो जाता है तो कितने वर्ष में 11 गुना हो जाता है? कुछ नहीं करना है, 1 रुपया मैंने जमा किया, हमारा धन 3 गुना हो गया तो ब्याज हमें कितना मिला? 2 रुपया। और अगर हमने 1 रुपया जमा किया, हमारा धन 11 गुना हो गया तो हमें ब्याज कितना मिला? 10 रुपया। यहाँ पर आप लिख लीजिए मूलधन, यहाँ लिख दीजिए मिश्रधन, यहाँ लिख लीजिए क्या हुआ, ब्याज। आप जरा बताइए, 2 रुपया ब्याज कमाने में कितने साल लग गए? 12 साल। 2 रुपया ब्याज कमाने में अगर 12 साल का समय लगा तो 1 रुपया ब्याज कमाने में कितना लगेगा? 6 साल। और अगर 1 रुपया ब्याज कमाने में 6 साल लगेगा तो 10 रुपया ब्याज कमाने में कितना लगेगा? 60 वर्ष। 60 वर्ष। इस प्रकार आप देख रहे हैं कुछ नॉर्मल क्वेश्चन तो हमने चर्चा किया, अभी कुछ और टाइप के सवाल हैं, उनको लेकर के हम अगले वीडियो में आपके पास आएंगे। आपको इन सब बेसिक बातों पर थोड़ा अभ्यास कर लेना चाहिए और हम जल्दी ही मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।